क्या आप भी Bluetooth connected but not sound problem के कारण परेशान हो चुके हैं और अपने डिवाइसेस को तोड़ने का सोच रहे थे? सो वेट वेट वेट, पहले आप लोग ये वीडियो देख लीजिएगा, उसके बाद में अपना डिसीजन लीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो आपके डिसीजन को चेंज करने वाली है। इस प्रॉब्लम में जब आपको कॉलिंग पर ऑडियो सुनाई देता होगा तब म्यूजिक प्ले करने पर नहीं सुनाई देता होगा, या फिर दोनों में से किसी भी कंडीशन में आपको ऑडियो सुनाई नहीं देता होगा। तो भैया इसका सॉल्यूशन जो बहुत ही ईजी है और मैं यहाँ पर इन तीनों सॉल्यूशन के बारे में बताने वाला हूँ, इसलिए आप लोग वीडियो को अच्छे से देखिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं। लेकिन उससे पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग हमारे इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे इस Tech Bishal यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना एंड वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा। सबसे पहली सेटिंग तो दोस्तों ये है कि आपको अपने फ़ोन के जो है ब्लूटूथ सेटिंग के अंदर चला जाना है। यहाँ पर जाने के बाद में आप देखिए ज़रा, अब सबसे पहले आपको क्या करना है कि ये ब्लूटूथ जो भी आपका कनेक्टेड होगा उसके पीछे आपको ये एरो का आइकॉन मिलेगा, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। अब देखिए जरा यहाँ पर, यहाँ पर मेरे सामने दो ऑप्शन, एक तो फ़ोन कॉल का और दूसरा मीडिया ऑडियो का। अब देखिए जरा, अगर आपके फ़ोन में इन दोनों में से कोई सा एक भी ऑप्शन अगर बंद है तो इसके बंद होने के कारण दोस्तों जो है आप लोगों को साउंड नहीं सुनाई देगा। अगर ये वाला ऑप्शन बंद है तो आप लोगों को फ़ोन कॉल पर डिवाइस काम नहीं करेगा, और अगर ये वाला ऑप्शन बंद है तो आप लोगों के हेडसेट में जो है म्यूज़िक चलाने पर साउंड नहीं सुनाई देता है। तो आप लोग पहली सेटिंग तो ये कर दीजिएगा। इसके बाद दोस्तों दूसरी सेटिंग ये है जो कि एक कॉमनली सेटिंग है। कॉमन सेटिंग ये है कि आपको अपने जो है ब्लूटूथ की सेटिंग के अंदर वापस से आना है, इस पर क्लिक करना है और फिर यहाँ पर देखो जरा अनपेयर का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर क्लिक करना है और इस डिवाइस को अनपेयर कर देना है। अनपेयर करने के बाद में आप लोगों को सिंपली पावर बटन को दबा कर रखना है और अपने फ़ोन को रीस्टार्ट या रिबूट कर लेना है। और फिर इसके बाद वापस से आपको इस डिवाइस के ऊपर क्लिक करके इसे पेयर कर देना है, जिसके बाद से आप लोग देख पाएंगे कि आप लोगों के हेडसेट में साउंड डिवाइस की प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। लेकिन अगर भैया इसके बाद भी फिक्स नहीं हो पाती है तो क्या करना है, इसका तीसरा सॉल्यूशन ये है दोस्तों कि अब आप लोगों को चले जाना है फ़ोन की सेटिंग्स के अंदर। यहाँ पर जाने के बाद में अब आप लोग यहाँ से देख सकते हैं कि कनेक्शन एंड शेयरिंग का ऑप्शन मिलेगा, इसमें क्लिक कर दीजिएगा एंड देन नीचे जाइएगा। नीचे जाने पर आप लोगों को reset wifi, mobile network and Bluetooth का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको ब्लूटूथ पर क्लिक नहीं हो रहा होगा, तो आपको सिंपली रीसेट सेटिंग के बटन पर क्लिक करना है और आपको जो है अपने फ़ोन का पासवर्ड डालना है और फिर नेक्स्ट कर देना है। आप जैसे ही नेक्स्ट करोगे तो आप देख सकते हैं कि आपकी सारी सेटिंग्स को जो है रीस्टार्ट का कंफर्म करने के लिए कहा जाएगा, तो आप ओके पर क्लिक करके इसे रीसेट कर दीजिएगा।
आप जैसे ही दोस्तों रीसेट करेंगे तो उसके बाद से आप लोग देख पाएंगे कि आपके फ़ोन में Bluetooth devices connected but not sound की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर इतना सब कुछ करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही तो अब आप लोगों को सिंपल सी चीज़ है कि ये चेक करना है कि आपको अपने ब्लूटूथ डिवाइस को ऑफ करना है और फिर से ऑन करना है, ठीक है ना। और आपको चेक करना है कि आपके यहाँ डिवाइस में कनेक्ट होने से पहले कहीं अगर वो दूसरे डिवाइस में कनेक्ट हो रही है तो भी आप लोगों को फ़ोन में ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिल सकती है। इसलिए आप लोग अच्छे से सारी चीज़ों को जो है मैंने यहाँ पर बताई है उन्हें चेक कर लीजिएगा, जिसके बाद से आप लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। दोस्तों अगर आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आता है तो हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ ही हमारे इस Tech Bishal यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब एंड फॉलो करना बिल्कुल ना भूलिएगा। So okay guys, this is Tech Bishal YouTube channel signing off, bye bye.